दोस्तों ईवी संडे न्यूज में आप सभी का स्वागत करते हैं। हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते में ढेर सारी रिलेटेड न्यूज है, एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं E M P S. ये जो सब्सिडी है ये एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से लागू हुई है और इसका आखिरी दिन है इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस, यानी कुछ दिन में ये खत्म होने वाला है। इसके तहत आपको मैक्सिमम टेन थाउजेंड की सब्सिडी मिलती है। But the thing is that जो फेम थ्री है वो अभी तक कुछ भी अपडेट नहीं है उसके ऊपर। इवन गवर्नमेंट को प्रपोजल भी गया है लेकिन उसके ऊपर अभी तक कुछ भी अपडेट नहीं है कि गवर्नमेंट ने उसको लागू कर दिया है या अप्रूवल हो चुका है, इसके ऊपर अभी तक कोई भी क्लैरिटी नहीं है। तो फिर ऐसे में देखा जाए तो अगर क्लैरिटी नहीं है और ये लास्ट इकतीस जुलाई को तो खत्म हो जाएगा E M P S subsidy, तो ऐसे में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल हो सकती है, मैं हो सकती है इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि गवर्नमेंट कुछ भी कर सकती है लास्ट मोमेंट में। हो सकता है शायद E M P S ये जो सब्सिडी चल रही है इसको शायद एक्सटेंड कर दे जब तक फेम थ्री ना आए, ऐसा भी हो सकता है। अगर नहीं हुआ तो यहाँ पे जो दस हजार की सब्सिडी अभी के टाइम में आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे मिलती है वो टोटली खत्म हो जाएगी इकतीस जुलाई के बाद। एक अगस्त से जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल रजिस्टर्ड होगी उसमें कोई भी सब्सिडी नहीं मिलेगी और ऐसे में आपको ये इलेक्ट्रिक व्हीकल दस हजार रुपए और महंगा लगने वाला है। तो ऐसे में जितनी भी कंपनियां अभी के टाइम में ऑफर दे दे के आपको गाड़ियां दे रही है जिससे उनकी गाड़ी ज्यादा से ज्यादा बिक जाए, क्योंकि अगले महीने का किसी को कुछ भी अता पता नहीं है। क्योंकि ओला कंपनी ने भी कुछ अपने प्राइस को कट डाउन किया जिससे उनकी गाड़ियां ज्यादा से ज्यादा बिक जाए। वैसे भी ये जो सब्सिडी चल रही है E M P S, इसके तहत गवर्नमेंट ने आउटले कम से कम पांच सौ करोड़ का था। अब देखते हैं आगे का क्या स्टेटस है, बट एक अगस्त से अगर ये एक्सटेंड नहीं होता और फेम थ्री नहीं आती है तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सारे के सारे महंगे होने वाले हैं। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं जो अभी के टाइम में पूरे इंटरनेट में बहुत ज्यादा वायरल चल रहा है, that is Tata की कर्व। ये जो गाड़ी है इसकी बहुत खतरनाक टेस्टिंग चल रही है, लद्दाख पे चल रही है और अब तो बहुत ज्यादा स्पॉट किया जा रहा है। पहले तो इतना स्पॉट किया नहीं जा रहा था बट अभी के टाइम में बहुत ज्यादा स्पॉट किया जा रहा है। और ऐसे भी ये जो गाड़ी है ये अगस्त सात तारीख को लॉन्च होने वाली है। जी हाँ, अगस्त सात तारीख को लॉन्च होने वाली है। और ये जो गाड़ी है ये कम प्राइस की एक कूपे एस यू वी होने वाली है। हमने एस यू वी तो बहुत देखा है बट कूपे एस यू वी हमने सिर्फ बी एम डब्ल्यू की गाड़ी में देखा है एंड उसके बाद कोई भी गाड़ी में नहीं देखा है। बहुत सारी गाड़ियां हैं जो कूपे स्टाइल में आती है बट एक देसी गाड़ी जो कूपे स्टाइल में आ रही है ये अलग ही बात है। और टाटा ला रही है तो ऑब्वियसली बात है थोड़ा तो प्राइस अट्रैक्टिव होने वाला है, प्लस कुछ नया डिजाइन है तो लोग ज्यादा अट्रैक्ट होंगे। हालांकि इसके तीनों वेरिएंट्स आने वाले हैं, आई सी इंजन में पेट्रोल, उसके बाद डीजल एंड then electric, इसके तीनों मॉडल आने वाले हैं। सात अगस्त को इसकी लॉन्चिंग है। लॉन्चिंग इवेंट का जो भी अपडेट होगा, जो भी डिटेल्स होंगे वो अपने इस चैनल पर जरूर आएगा। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं वो है ओला इलेक्ट्रिक की। तो दोस्तों ओला इलेक्ट्रिक ने अपने प्राइस को कट डाउन किया है जैसे मैंने पहले बताया, क्योंकि E M P S खत्म होने वाला है और गवर्नमेंट की तरफ से आगे सब्सिडी का जो एक्सटेंड है उसके ऊपर कोई भी अपडेट नहीं है। तो ओला कंपनी ने अपने सेल्स को बढ़ाने के लिए अभी के टाइम में कुछ प्राइस कट डाउन किया है। सारे सीरीज में क्या है, जैसे ओला एस वन एक्स में three kilowatt hour, four kilowatt hour, इन दोनों में प्राइस थोड़ा सा कट डाउन किया है। Even Ola S one air जो कि एक लाख दो हजार के अंदर आपको मिल जाती है, वही Ola S one pro gen two एक लाख अट्ठाईस हजार समथिंग कुछ का हो चुका है। तो यहाँ पे ओला ने थोड़ा प्राइस कट डाउन किया जिससे इनके सेल्स भी बढ़े, पहले पॉइंट तो यही है। दूसरे इनकी ज्यादा से ज्यादा गाड़ी बिक जाए। इससे रिलेटेड एक और न्यूज है क्योंकि ओला इलेक्ट्रिक काफी समय से अपनी गीगा फैक्ट्री पे काम कर रहा है, तो कंपनी के सी ई ओ ने बोला है भैया पंद्रह अगस्त को हम इस गीगा फैक्ट्री का उद्घाटन करने वाले हैं। यार पंद्रह अगस्त के दिन हमेशा ओला इलेक्ट्रिक कुछ ना कुछ करता ही करता है। पहले उन्होंने गाड़ी लॉन्च की, उसके बाद एक नया वेरिएंट लॉन्च किया इलेक्ट्रिक स्कूटर में, उसके बाद अब एक गीगा फैक्ट्री लाने वाले हैं। कम ऑन यार, मतलब भावेश अग्रवाल जी कितना खतरनाक एक्सपांड कर रहे हो आप, मानना पड़ेगा आपको। Anyways next news Ola electric से ही है, क्योंकि ओला इलेक्ट्रिक ने छह सौ सर्विस सेंटर ओपन कर दिया है, ये किया है गुजरात में। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं वो है टी वी एस की तरफ से। वेल bajaj ने अपनी सी एन जी बाइक जैसी लॉन्च किया उसके बाद सारे खबरें आने लगी है उनके बहुत ही close competitor company that is T V S. अब टी वी एस भी सी एन जी स्कूटर लाने वाला है और कंपनी बोल रही है भैया पूरे वर्ल्ड की पहली सी एन जी स्कूटर होने वाली है जो वो लाने वाले हैं। इसकी प्रोडक्शन प्रोबेबली है दिसंबर तक स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि अभी तक सिर्फ प्रोबेबली ही चल रहा है जितने भी आर्टिकल्स अभी तक मैंने पढ़े, क्योंकि बहुत ज्यादा न्यूज चला था T V S C N G scooter के ऊपर। इस गाड़ी का जो लॉन्चिंग है इसके ऊपर भी थोड़ा थोड़ा जो हिंट आया वो ये है कि इस साल के अंत तक आने वाली है या फिर नेक्स्ट ईयर के फर्स्ट क्वार्टर में T V S company C N G scooter को लॉन्च कर सकती है। वेल अब देखा जाए तो यार ऐसा लग रहा है सी एन जी पे थोड़ा ज्यादा कंपटीशन नहीं लग रहा तुम लोग को। वेल bajaj की गाड़ी तो देखो बहुत ज्यादा टी आर पी तो गेन कर ही रही है, क्योंकि यार ऑब्वियसली बात है सी एन जी लाइन पे एक बाइक खड़ी हो जाए तो ऑब्वियसली बात है वो अलग ही अट्रैक्ट करता है लोगों को, और लोग चाहते भी है कि भैया देखे तो कितना एवरेज देती है, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल देखो एफिशिएंट तो है नो डाउट, इलेक्ट्रिक व्हीकल से अच्छा कुछ है नहीं, कॉस्ट इफेक्टिव तो सबसे ज्यादा है electric vehicle. The thing is that कि इलेक्ट्रिक व्हीकल एक जगह पीछे हो जाता है, that is charging. अगर चार्जिंग का अगर इश्यू आपको नहीं है तो फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल ही परचेस करना, लेकिन आपको चार्जिंग वार्जिंग और ये सब यानी लॉन्ग डिस्टेंस भी जाना है, अलग सिटी में भी जाना है, एक सौ अस्सी किलोमीटर दो सौ किलोमीटर नॉन स्टॉप चलाना है, then I will suggest कि C N G is much better than electric vehicle. अगर सिटी में चलाना है then electric vehicle is the good option, उसके अलावा कुछ ऑप्शन है ही नहीं जिसको आपको चूज करना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं वो है रिवर की इंडी इलेक्ट्रिक स्कूटर, जिसको बोला जाता है S U V of electric scooter, क्योंकि इस गाड़ी में बहुत सारा जगह है। सामने का ग्लव बॉक्स हो, मतलब सामने फ्लोर बोर्ड हो, इवन टॉप रैक हो, इवन साइड में पाइनियर्स हो, मतलब इसमें बहुत मतलब भतेरे इसमें जगह ही जगह, इवन अंडर सीट स्टोरेज भी काफी ज्यादा है, गाड़ी के टायर भी काफी बड़े हैं, डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है। तो कंपनी ने अपने एक्सपीरियंस सेंटर को और एक्सपांड किया, अब ये हैदराबाद में भी ओपन हो चुका है। अगर हैदराबाद से कोई इस गाड़ी को लेना चाहता है तो जाके चेकआउट कर सकता है। एक सौ बीस किलोमीटर की इसमें रेंज है, नौ बी एच पी का पावर आउटपुट जनरेट करती है। वैसे ये इलेक्ट्रिक मोटर के साथ आती है और मिड ड्राइव मोटर है इसमें, और four kilowatt hour battery pack दी गई है। अब आप लोग बोलोगे four kilowatt hour battery pack तो काफी बड़ी बैटरी पैक है, उस हिसाब से तो रेंज थोड़ा ज्यादा होना चाहिए था, बट कंपनी बोल रही है कि हमारी गाड़ी थोड़ी सी हैवी है, थोड़ी सी बल्कि है और बहुत ज्यादा जगह है इसमें, तो सामान जितना ज्यादा कैरी करोगे तो भाई थोड़ा तो एवरेज डाउन होगा ही होगा, यानी थोड़ा सा रेंज तो डाउन होगा ही होगा। तो यस एक सौ बीस किलोमीटर की रेंज आपको इस गाड़ी में मिलेगी। नेक्स्ट न्यूज की बात करते हैं वो है रिवोल्ट आरबी फोर हंड्रेड। भाई बाइक की न्यूज थोड़ी ज्यादा नहीं आ रहे आजकल, पता नहीं भाई आजकल बहुत ज्यादा न्यूज है। चलो एनीवेज रिवोल्ट की आरबी फोर हंड्रेड ये गाड़ी को आप जीरो डाउन पेमेंट में ले सकते हैं। जी हाँ, जीरो डाउन पेमेंट, एक रुपए भी मत लेके जाना, जस्ट चार हजार चार सौ चौवालीस का बढ़िया ई एम आई बना के इस गाड़ी को ले जाओ और अपने चलाओ डेली, बस। और क्या सुविधा दे दी तुमको, और क्या। इसके अलावा भी कुछ कुछ ऑफर्स है, मतलब एक्सचेंज पे दस हजार और प्लस बोनस पांच हजार, वो आप जाके एक बार चेक कर लेना। बहुत सारे ऑफर्स चल रहे हैं, गाड़ियां सबको बेचनी है भाई, सही बताओ तो सबको बेचनी है, सब लोग कुछ ना कुछ ऑफर प्रोवाइड कर रहे हैं और कैसे भी करके कम प्राइस में या जीरो डाउन पेमेंट कुछ ना कुछ फैसिलिटीज प्रोवाइड करके अपनी इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल कर रहे हैं। बट पहले ये चीज देख लेना कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उस रिक्वायरमेंट में इलेक्ट्रिक व्हीकल सूट हो रही है, जस्टिफाइड है, एंड ओनली पैसे डालना, नहीं तो you have other options. अब तो बहुत सारे ऑप्शंस और ओपन हो रहे हैं, तो भैया वो भी जरा चेकआउट कर सकते हो। जरूरी नहीं है इलेक्ट्रिक व्हीकल, बट हाँ अगर आपको पैसे एग्जैक्ट पैसे बचाना है then electric vehicle सबसे ज्यादा पैसा बचाने वाली चीज है। तो गाइस ईवी संडे न्यूज में इतना ही था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।